ये रहा आपका टेस्ट, स्टार्ट करिए। सिर्फ थर्टी मिनट्स आपको भेजना है। कंप्लेंट वाले नंबर लास्ट में बता दूंगा किस नंबर पे, मैं पिंग कर देता हूं कमेंट में किस नंबर पे आपको टेस्ट भेजना है। लीजिए पिंग कर दिया, इस नंबर पे आपको टेस्ट भेजना है जिसको हम चेक करके हैंड टू हैंड दे देंगे। मैं बताता जाऊंगा सभी का टेस्ट फटाफट से आप देखते जाइएगा, जिसका सबसे पहले पहले आता जाएगा। जिसकी जो जो गलतियां हैं वो समझते जाएंगे, मार्क्स यहाँ पे देते जाऊंगा। सर ये टेस्ट है ज्योति शर्मा का और बच्चों को पता होगा कौन सा है। अब प्रेजेंटेशन यहाँ से सही नहीं है भाई, आपको प्रॉपर लिखना था। और ये पॉइंट नंबर वन का आंसर है, तो आप एग्जामिनर को बताइए कि पॉइंट नंबर वन का आंसर है, आपने पूरा ठीक किया है, लेकिन ये पांच नंबर का क्वेश्चन है, तीन पॉइंट थे, पांच पांच पांच, पंद्रह नंबर, लेकिन आपको इसमें पांच नहीं दिया जाएगा, चार दिया जाएगा आपको। ये ठीक है, यहाँ पे पॉइंट नंबर टू, यहाँ भी चार ही मिलेंगे। और वैल्यू ऑफ फर्म, ये पिछला टेस्ट है शायद, है ना, ये है पिछला टेस्ट, अभी वाला टेस्ट कहाँ है, ये रहा। वैल्यू ऑफ फर्म क्या कहता है क्वेश्चन में, आप देखो क्वेश्चन में क्या कहता है कि what is the value of firm if dividend declare और इफ डिविडेंड नॉट डिक्लेयर। आपने क्या करा, सिर्फ इफ डिविडेंड पेड पे निकाला, इफ डिविडेंड नॉट पेड दोनों। आपको वैल्यू ऑफ फर्म पूरा फॉर्मेट में बताना है, ये नंबर ऑफ शेयर्स वगैरह। तो आपको इस पूरे क्वेश्चन के अंदर बारह नंबर ही मिलेंगे पंद्रह में से। आप ये वाले फॉर्मेट मिसिंग कर गए, यहाँ पे अच्छे से फॉर्मेट में बताना था। चलिए दूसरे का देखते हैं टेस्ट, अंजलि का। अगेन यहाँ पे पी रेशो भी नहीं निकाला था पीछे, आप पहले पी रेशो आपने बताया तो, लेकिन ये क्या फाइंड करना चाहते हो यहाँ पे, ये आपने के ही बता दिया zero point one ten if dividend यहाँ तक ठीक है, ये ठीक है, एक सौ दस, एक सौ दो, यहाँ पांच नंबर मिल जाएंगे। अब यहाँ पे देखो पॉइंट नंबर टू में ना सिर्फ ये वाला हिस्सा दिखाना था आपको, यहां से यहां तक इतना पार्ट ही सॉल्व करना है, ये वाला पार्ट, ये वाला पार्ट, ये पॉइंट नंबर थ्री का है, ठीक है, और ये वाला पार्ट, चलो आपको मिल जाएगा इसमें तेरह नंबर।
पंद्रह में से। आप टू को अलग से सेपरेट दिखा देते और थ्री को सेपरेट दिखा देते हो तो ज्यादा बेहतर होता। अगले पे आ जाते हैं। अदिति, अदिति का पॉइंट नंबर टू। अब देखिए ज्यादातर बच्चे वही मिस्टेक कर रहे हैं। पॉइंट नंबर टू में आपको सिर्फ और सिर्फ यहाँ तक आंसर देना था। इस चीज को ध्यान रखना, एग्जामिनर को ज्यादा आंसर मत देना, नहीं तो वहाँ भी मार्क्स कई बार कट जाते हैं। यहाँ तक देना था। ये पॉइंट नंबर थ्री है तो एक न्यू फॉर्मेट बना लेते और, और कर लेते। फिर उसके बाद आप आगे देखते हैं सर। एमएम मॉडल के हिसाब से डिविडेंड आपका paid not paid, hence के ई आपने निकाल के दिखा दिया, ये ठीक है। आपको भी थर्टीन मार्क्स मिल जाएँगे। भाई सौरभ, आपका जो बच्चे अभी भेज रहे हैं ना बावन पे इक्यावन पे, इनका टेस्ट चेक नहीं होगा, क्योंकि लास्ट टाइमिंग जो दिया गया था उसके अकॉर्डिंग रहेगा। ऐसे तो बच्चे बहुत लेट लेट भेजेंगे। When dividend paid, value of firm present value, के दे रखा है, डी वन दे रखा है, one zero eight, one zero two, ठीक है। देखो जैसे फर्स्ट पॉइंट पूरा क्लियर करा है, सेकंड पॉइंट में जैसे सेकंड जवाब दिया है तो पाँच यहाँ मिल जाएँगे पूरे, पाँच यहाँ मिल जाएँगे पूरे। आपने क्या करा था, सेकंड और थर्ड को थोड़ा मिक्स कर दिया था एक तरीके से, उसका ख्याल रखना है आपने। इसके बाद आगे देखा जाए, कैलकुलेट छह लाख और छह लाख, और यही क्वेश्चन है कोई और है? ये कौन सा पार्ट है, मैं यहीं चेक करता हूँ, वहाँ नहीं जा रहे। हम्म, अच्छा यहां से है, पेज नंबर वन, ठीक है, पेज नंबर टू, बिल्कुल सही। यहाँ पे भी पूरे मार्क्स मिल जाएंगे क्योंकि सेपरेट थर्ड पार्ट किया है पांच, तो पंद्रह नंबर इनको मिल जाएगा पूरा। इसका ठीक था, देखो वन भी अलग किया, टू भी अलग किया और थ्री का पूरा कैलकुलेशन सेपरेट दिखाया, तब जाके पंद्रह नंबर मिलेंगे। चलिए अगले पे चलते हैं। टेस्ट में पी रेशियो डिविडेंड दे दिया, इन्होंने क्या करा, पहले क्वेश्चन नोट कर लिया, फिर dividend paid, dividend not paid, और यहाँ पे आपने केई को नहीं डिफाइन किया कि how to calculate केई, ये ठीक है, और ये भी आ गया, ये भी आ गया। गुनगुन आपने कहीं भी पूरे क्वेश्चन में केई डिफाइन नहीं किया, ठीक है, तो इसलिए आपको इसमें थर्टीन मार्क्स मिलेंगे। अगर केई डिफाइन कर देते तो आपको पूरे के पूरे मार्क्स मिल जाते हैं। यहाँ पे मैं देख रहा हूं, दोबारा देख रहा हूं, केई कहीं पे भी डिफाइन नहीं किया हुआ, बस यहाँ पे दो नंबर कट गए केई के। Dividend paid, dividend when dividend paid, when dividend not paid, ठीक है, दूसरे पॉइंट का भी आंसर ठीक आ गया। अगेन ये दोबारा भेज दिया, अगेन केई डिफाइन नहीं है और थोड़ा प्रेजेंटेशन ठीक करना पड़ेगा, स्केल से ये लाइन वगैरह खींचो तो बेटर है। फैजान का है ये, यहां तक ठीक है। Retain earning, total fund, require fund ठीक है, आपको भी थर्टीन मिलेगा इसमें। देखो लाइव क्लास वाले बच्चे सभी कर रहे हैं, आपने यहाँ मिक्स कर दिया ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट भी। आपके आंसर में बहुत ज्यादा डिफरेंस है, ये बहुत डिफरेंस है आंसर में। ये बी पार्ट पता नहीं क्यों भेजा है ये, नहीं थर्ड वैल्यू ऑफ फर्म आपने देखो ये जो आपने निकाला है ना, ये that is value of firm ही था, ये गलत हो गया आपका, आपने एक पॉइंट गलत कर दिया थर्ड, तो आपको आठ नंबर मिलेंगे इसमें। मुस्कान, इन्होंने भेजा है पीडीएफ।
अगेन इन्होंने केई डिफाइन कर दिया कि केई कैसे निकालते हैं, और सेकंड इन्होंने बता दिया सर्कल करके, और थर्ड भी बता दिया, इन्होंने पूरा बताया। लेकिन फिर भी मैं कहूँगा कि ये सेकंड और थर्ड थोड़ा मिक्सअप लग रहा है, आपको थर्टीन मार्क्स मिल जाएँगे। ऑल्दो पूरे नंबर चाहिए तो थोड़ा और इलेबरेट करके डिफाइन, और जो अजम्पशन लेना था, नोट देना था, वो भी लिख दें तो बेटर रहेगा। ठीक है, चलिए आगे आ जाते हैं। कहाँ गया ये, आ जाते हैं। दिया का हो गया डाउनलोड। इमेज भेज दिया करिए आप ताकि जल्दी हो जाएगा। If dividend not paid, if dividend declare, ठीक है। और सेकंड पॉइंट का आंसर नंबर ये बिल्कुल ठीक है। और थर्ड पॉइंट का आंसर इन्होंने, अब देखो इन्होंने सेपरेट सेपरेट किया है, तो आप भी इसी तरीके से सेपरेट करना है आपने। फर्स्ट पॉइंट को अलग डिफाइन किया क्योंकि एग्जामिनर का हर पॉइंट के अलग मार्क्स है। बस इसमें एक कमी रह गया, कमी ये रह गया यहाँ पे कि केई कैसे आया वो नहीं पता चल रहा मुझे यहाँ पे। जो आपने केई यहाँ पे लिया है जीरो पॉइंट वन वो डिफाइन नहीं किया, तो वहाँ पे आपके दो नंबर कट जाएँगे। अगर वो कर देते तो पूरे मिल जाते आपके। चलिए भाई साहब, इसके अंदर राइटिंग बहुत खराब, आपने डायरेक्ट डायरेक्ट आंसर किया है और मानता हूँ कि आपका आंसर ठीक है। देखो कई बार होता है हमने सब कुछ करा, डायरेक्ट डायरेक्ट आंसर किया। आप, मैंने यहाँ पे क्लास के अंदर बताया था कि D dividend paid not paid, वो सिर्फ समझाने के लिए था, आपको प्रॉपर वहाँ पे वर्ड लिखना है। आपको इसमें नौ नंबर ही मिल पाएँगे प्रेजेंटेशन बेकार होने की वजह से। हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट है, लेकिन नौ दस ग्यारह एग्जामिनर का जो मन करेगा वो देगा, क्योंकि ना तो पॉइंट वाइज आपने बताया कि पहले पॉइंट का आंसर ये है, दूसरे पॉइंट का आंसर ये है, तीसरे का, तो वैसे डिफाइन करना है। तो काफी बच्चे बोलते हैं ये तो मेरा हंड्रेड परसेंट ठीक है, इसमें मार्क्स आ जाएगा, लेकिन जब रिजल्ट आता है तो बोलते हैं पेपर बढ़िया गया था लेकिन नंबर नहीं आए। तो इस तरीके की गलती नहीं करना अपने एग्जाम में। चलिए सर, ये आ गया हमारा केई डिफाइंड कर दिया इन्होंने, dividend paid not paid, number of shares निकाल दिया, net required fund divided by this, और यहाँ पे इन्होंने पूरा निकाल के बता दिया। ये बिल्कुल ठीक है, किसका है, चंचल का है, ये पूरा का पूरा ठीक है।
यहाँ पे केई डिफाइन कर दिया, लेकिन जब केई आप लिख रहे हो तो ठीक है, ये भी हो गया, ये भी कर दिया, ये भी कर दिया, और डिविडेंड पेड, ये थर्ड का आंसर है ना। तो आपको फोर्टीन फिफ्टीन भी मिल सकते हैं इसमें। वंशिका केई निकाल दिया, dividend, dividend not paid, second का आंसर देखो सेपरेट बताया गया है, और थर्ड का भी ठीक है। अब ये मैं चाहता था कि फर्स्ट, सेकंड और थर्ड का अलग-अलग बताएं। अब इसके अंदर मुझे किस चीज में समझने में दिक्कत हो सकती है कि सर आपका इस वाले में फोर फाइव फोर फाइव नंबर कहाँ से आया, ये, ये फोर फाइव फोर फाइव नंबर कहाँ से आया? आपने हालांकि ये वर्किंग नोट में कैलकुलेट कर लिया होगा, लेकिन मुझे नहीं पता चल रहा। तो आपको दोनों के नंबर निकालने थे। आपने जैसे देखो इसका नंबर तो बता दिया निकाल के कैसे आया, जैसे आपने इसका नंबर निकाल के बताया ना कैसे आया रिक्वायर्ड फंड पी वन, तो एट एट टू फाइव, लेकिन इसका नहीं बताया, तो इस वजह से भी आपके मार्क्स कट जाएंगे। यहाँ पे यहाँ तो आया ही नहीं है। ये आपका पी रेशो ठीक निकाल दिया, dividend paid, dividend not paid, P one आपने निकाला, पी टू निकाला, सेकंड का आंसर। अब देखो सेकंड के आंसर में नंबर ऑफ शेयर्स गलत आ गया आपका। अब I don't know क्यों गलत आ रहा है। आपने सौ से डिवाइड कर दिया इसको, सौ से डिवाइड नहीं करना था, पी वन से डिवाइड करना था। तो यस आपका यहाँ पे ये गलत हो गया, ये वाला पार्ट गलत हो गया, इसमें पूरे पांच नंबर मिलेंगे, ये पार्ट गलत हो गया। जब ये पार्ट गलत होगा तो डेफिनेटली ये भी पार्ट। अब यही तो थ्योरी है कि दोनों वैल्यू ऑफ फर्म सेम आएगा, आपका अलग आ रहा है तो गलत आ गया, तो आपको पांच नंबर मिलेंगे पंद्रह में से। इसके बाद when dividend paid, dividend not paid, ओहो देखिए ये आपने यहां पे क्या किया, आपने वन डिवाइडेड बाई टेन कर दिया, लेकिन आप एक्सप्लेन तो करो ये जो टेन निकाला है व्हाट इज। पहले आप केई का फॉर्मूला लिखोगे one divided by PE ratio, उसके बाद ये टेन लिख सकते हो। ये आपने बिल्कुल ठीक लिख दिया, ये भी आपका ठीक है। अब यहां पे गड़बड़ क्या कर दिया आपने, आपने number of shares, number of shares कहाँ है? देखो आप दो दो बार निकाल रहे हो। वैल्यू ऑफ फर्म अगर आप यहाँ पे निकाल ही रहे हो तो नो नीड टू कैलकुलेट, ये डबल टाइम हो गया ना आपका नंबर यहाँ पे 4582, ये आपका डबलिंग हो गया। थोड़ा सा ना आपको पॉइंट नंबर 1 और ये पॉइंट 1 देखो यहाँ 1 और 2 लिख दिया, पॉइंट 1 ये है, 2 और 3 मिक्सअप हो गया है, दैट्स वाई आपको 12 नंबर मिलेंगे इसके अंदर। ये 15 नंबर का टेस्ट था। चलिए सर आ जाते हैं। देखिए बिल्कुल नीट एंड क्लीन है। यहाँ पे केई को पूरा एक्सप्लेन किया गया है कैसे है, और ये पूरा पॉइंट बाय पॉइंट। अब यहाँ पे बस एक ही मिस्टेक है, ए बी और सी जो भी था 1 2 3। अब क्वेश्चन कैसे रिक्वायरमेंट था आपका, देखो क्वेश्चन कैसे रिक्वायरमेंट था आपका 1 2 3, तो आपको जवाब भी 1 2 3 में ही देना है, ए बी सी नहीं करना है, इस बात का भी ध्यान रखना आपने। आपने ए बी और सी का पार्ट नहीं रह गया, पूरा आंसर ठीक होने के बाद भी, प्रेजेंटेशन ठीक होने के बाद भी आपको 12 नंबर मिलेंगे। रीजन, आपने सेकंड पॉइंट और थर्ड पॉइंट को अलग-अलग नहीं करा। गलत नहीं है, देखो ठीक है, लेकिन फिर भी थोड़े मार्क्स डिडक्ट हो जाएंगे। ऐसे धीरे-धीरे कट के ना हमारे मार्क्स कट जाते हैं। 7:31 पे आ, फर्स्ट पॉइंट ठीक है, सेकंड पॉइंट ठीक है, केई एक्सप्लेन कर दिया है, केई कैसे निकाला गया है, वैल्यू ऑफ फर्म निकाल दिया है, फर्म पेड दिस दिस सारी चीजें बता दिया। अगेन 13 मार्क्स के लिए डिजर्व करते हो, 13 मार्क्स क्योंकि मिक्स है इसके अंदर, आंसर पता नहीं चल रहा। चलिए आइए वंशिका, प्रेजेंटेशन में काफी इंप्रूवमेंट की जरूरत है आपको। देखो पहले आपने ये पार्ट किया, ये जबकि ऊपर होना चाहिए था, केई आपने एक्सप्लेन कर दिया, ठीक है, ये ऊपर होना चाहिए, 1 2 3 चलना था, आपने 1 2 3 ऐसे कर दिया। ये नंबर ऑफ शेयर्स आप डिफाइन करिए, ये आंसर है नंबर 2 का सिर्फ। फिर वी आपने निकाल दिया, पूरा क्वेश्चन ठीक है, आपको भी 12 11 ऐसे ही मिलेंगे मार्क्स इसके अंदर। चलिए यही एक्सप्लेन कर दिया, dividend paid, dividend not paid explain कर दिया। अब दूसरे नंबर पे बिल्कुल ठीक। अब देखिए हंसिका, इसका पूरा है ठीक, पहले इन्होंने क्वेश्चन लिखा, लिखने की जरूरत नहीं है, फिर इन्होंने केई को एक्सप्लेन किया कि केई कैसे आए, चीजों को ध्यान देखना, डिविडेंड डिक्लेयर प्रॉपर करा, डिविडेंड नॉट डिक्लेयर। सेकंड का नंबर ऑफ शेयर्स देखो प्रॉपर लिख रहा है, calculation of new number of shares, जबकि बहुत बच्चों ने छोड़ दिया, और यहाँ प्रॉपर बताया है इन्होंने। और इसके साथ साथ नीचे थर्ड पार्ट को देखो अलग किया, तो क्लियरली मेंशन है फर्स्ट पार्ट में 5 नंबर, सेकंड पार्ट में 5 नंबर और थर्ड पार्ट में 5 नंबर। तो इसके अंदर हमें पूरे 15 मार्क्स मिल जाएगा, 15 मार्क्स इसमें मिल जाएगा। इस तरीके का आंसर चाहिए एग्जामिनर को। आप अपनी तरफ से 1% की गलती मत छोड़ो। सभी बच्चों का जितना चेक कर रहा हूं, सिर्फ एक आध बच्चों का गलत आया, आंसर ठीक है लेकिन नंबर क्यों कम आ रहे हैं वो चीज ऑब्जर्व करने हैं लिया। चलिए भाई, एक यहाँ पे देखो व्हेन डिविडेंड पेड, ये सारी चीजें नहीं करना एग्जाम के अंदर, नॉट पेड, अगेन मिक्स कर दिया गया है। ये क्या निकाला गया है, के ई पी एस बाइफिकेट नहीं हुआ, अगेन 12 नंबर, जिसको मैंने 15 नंबर दिया आपको पता भी चल गया होगा सर 15 नंबर क्यों मिला है। डिविडेंड पेड आपने एक पार्ट मिसिंग कर दिया या मेरे पास सिंक नहीं हुआ पता नहीं, आई डोंट नो। तो एक पार्ट जो भी मिसिंग हो गया है इस वजह से आपको सिर्फ और सिर्फ के ई आपने नहीं निकाल के बताया तो आपको 8 नंबर मिलेंगे 15 में से, 3 में से आपने सिर्फ 2 पार्ट करें। लास्ट क्वेश्चन है आज का ये के ई साइड में। अब देखो साइड में मत निकालो, फेयर ही करो। अगेन दूसरा और तीसरा पार्ट मिक्सअप पूरा ठीक है, 12 नंबर, ये तो 4 बजे का है। अब भाई देखो बाद में कितने बच्चों ने भेजा है, 8:04 पे भेजा आंसू ने, चेक नहीं होगा। 7:52 पे भेजा, चेक नहीं होगा, टाइम के अंदर भेजना है। 7:51 पे भेजा है, चेक नहीं होगा। डॉट भेजा है, बताओ कुछ नहीं भेजा। देख लेते हैं फिर भी, देखो आपने लेट भेजा है फिर भी प्रेजेंटेशन बिल्कुल ठीक नहीं है। सौरभ का, सौरभ का तो ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, 1 2 3। सौरभ आपका ठीक था लेकिन आप समय पे भेजते तो मैं चेक कर देता आपका, बाकी ठीक है आपका। तो आज का टेस्ट लेके हमने पूरा चेक कर दिया है। अगला टेस्ट जो भी रखें हम, संडे या मंडे, टेस्ट का मैं बता देता हूं कौन सा टेस्ट रहने वाला है आपका। एक तो डिविडेंड पॉलिसी यानी ये पूरा यूनिट रहेगा, और एक रख लेते हैं हम कौन सा, एक रख लेते हैं ईबीआईटी ईपीएस, दो चैप्टर, एक डिविडेंड पॉलिसी, एक ईबीआईटी ईपीएस। अभी पहले हम टेस्ट लेते हैं, अगली क्लास के अंदर जो फ्राइडे है, फ्राइडे को भी मैं टेस्ट ही रखने जा रहा हूँ। फ्राइडे होगी ना वेडनेसडे के बाद, मंडे से न्यू चैप्टर स्टार्ट करेंगे नेक्स्ट वीक से। फ्राइडे 2 दिन है, ईबीआईटी डिविडेंड एक चैप्टर और एड ऑन कर देते हैं, लीवरेज, 3 चैप्टर का टेस्ट है, मैं लिख देता हूं।
सर कौन सा डिविडेंड, लीवरेज और प्लस, पहले इन टेस्ट को निपटाइए फिर हम आगे देखेंगे, ठीक है। तो चलिए अगली क्लास सेम थ्योरी हो नहीं पाया, अगली क्लास सेम टाइम पे रखते हैं, क्लास नहीं टेस्ट ही रखेंगे इन तीन चैप्टर के। आप पूरी तरीके से प्रिपेयर करके आइए, हैंड टू हैंड चेक करके दे देंगे। और साथ के साथ यूनिट नंबर फाइव का बच्चों के कंटेंट में वीडियो डाल दिए हैं, यूनिट नंबर फाइव धीरे धीरे देख के आप, क्योंकि इसलिए क्लास नहीं है, टाइम बचेगा, तो आप यूनिट नंबर फाइव में वर्किंग कैपिटल देख लीजिएगा। और वर्किंग कैपिटल देखने के बाद आप उसका सबसे पहले वर्किंग कैपिटल करिएगा, उसका टेस्ट रखेंगे फिर हम।